हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Redmi 12 Android mobile phone में अगर आपके मोबाइल फ़ोन के मैसेज अगर सेंड नहीं हो रहे हैं तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, आपको सबसे पहला प्रोसेस करना है क्या है, आपके फ़ोन में जो मैसेज ऐप होता है ना, इसे आपको उंगली से दबा के रखना है। आपका एक छोटा सा पेज ओपन होता है, इसमें आपको ऐप इन्फो का ये ऑप्शन मिलता है, इसे टैप करना है, ठीक है। आपका ये पेज आता है, इसमें आपको स्टोरेज का ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे क्लियर डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है, तो आपका ये पेज आएगा। इसमें आपको क्लियर कैच का ऑप्शन टैप करना है, ठीक है। तो क्लियर कैच का ये पेज आएगा, इसे ओके करना है। आपका ये कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए अगला काम करना है क्या है, आपके फोन में ना ये फाइल का ऐप होता है, गूगल फाइल का ऐप होता है, इसे ओपन करना है। आपका ये ऐप ओपन होगा, इसमें आपको ना ऐप्स का ये ऑप्शन, ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे ऊपर सिस्टम ऐप, सिस्टम ऐप पे टैप करना है। आपका ये पेज आएगा, इसमें आपको ना नीचे आना है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम। एंड्रॉइड सिस्टम के ठीक सामने आपको थ्री डॉट का ये ऑप्शन टैप करना है। आपका एक ये पेज आता है, इसमें आपको ऐप इन्फो का ये ऑप्शन टैप करना है। आपका ये पेज आएगा, इसमें आपको स्टोरेज पे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे क्लियर कैच पे टैप करना है, तो आपका ये पेज आएगा, इसे ओके करना है, तो आपका ये कैच के सामने वाला डेटा जीरो हो जाएगा। अब देखिए अगला काम करना क्या है, मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसे इसमें आपको जो है ना सबसे ऊपर, सबसे ऊपर की साइड आपको ना सिक्योरिटी अपडेट आपको लिखना है, ठीक है। आपको नीचे की साइड ना सिक्योरिटी अपडेट का ऑप्शन होगा, इसे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लेकर आएगा। सिक्योरिटी अपडेट का ये ऑप्शन टैप करेंगे तो आपको इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल यहाँ पे लिखा हुआ अगर दिखाई देता है तो उसे टैप करके फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है। अब देखिए अगला काम करना क्या है, मोबाइल फोन को ना एक बार आपको रिबूट करना है। इसके लिए फोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपका ये पेज आता है, इसमें आपको बीच वाला व्हाइट बटन आपको नीचे रिबूट की तरफ सरकाना है। इससे आपका फोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ होकर ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रिबूट करने से ही होता है हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है, ठीक है। अगला काम करना क्या है, मोबाइल फोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी अगर काम नहीं करते हैं तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए, सबसे ऊपर आपको सर्च सेटिंग पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड ना फैक्ट्री रीसेट का ये ऑप्शन होगा, फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। आपको इस पेज में सबसे नीचे इरेज ऑल डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फोन के जो message send नहीं हो रहे हैं प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए अपने डेटा का, ठीक है। और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जो जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आपको यूज करने से आपके फोन के जो message send नहीं होते प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।